कुछ हैं दोस्तो क्रिकेट हैं और हमारे देश में क्रिकित कि很ातर से कं नहीं है और एसे में मैं आपके लिए ले कर रहा हैं सब्वी क्रिकेट में लेक्टर जो कि आप अपने कप्ची रहीं में लेफ्टाप में खेल सकते इंगेमेज और इसenh तो दोस्तो इस वीडियो के एंग तक देखते रही है नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है सचीन और आप देख रहे हैं शाट्टैक दोस्तो जो गेम आती है साथ में नंबर पे उसका नाम है यह स्पोर्स क्रिकेट 2005 यह गेम हुई थी निचली रिलेज 1 जुलाई 2005 को और इसको डैवलप किया था एच बी स्टूरियो ने और उस समय यह गेम बहुत जादा बढ़िया थी ग्राफिक्स कहली जह चाहें गेम प्ले उस समय यह गेम बहुत जादा बढ़िया थी 2005 पर अब हम कंपेर करें आज के हिसाब से तो यह गेम इतनी बढ़िया नहीं है पर फ यह गेम हुई थी रिलेस्ते ही मार्च 2007 को मैं यह कहना चाहूंगा कि यह गेम आज भी बहुत बढ़िया इसके ग्राफिक्स और गेम बहुत बढ़िया है पर एश्यस क्रिक्ट के मुकाबले इतने बढ़िया नहीं है पर फिर भी अगर आपी का लो एंड पीसी तब भी 2007 को बहुत ज़्यादा बढ़िया टक कर देती थी और इसमें सिर्फ एक प्रावलम थी कि इसकी जो पैचिंग है जो कम्यूनिटी पैच बनाते हैं वो नहीं इसके ज़्यादा बढ़िया बन सकते थे और इसलिए यह मैंने इस गेम को यह स्पोर्स क्रिक्ट 2007 से थोड़ा सा नीचे रखा है एक पोजिशन अदरवाइस यह बहुत बड़ी अगेम है और आप इसको खेल सकते हैं और आप बात आ दी है चौधे नमवर पे जो गेम है और उसका नाम है यह स्पोर्स क्रिक्ट 2007 दोस्तों यह गेम मुझको परसने बहुत जादा पसंद है मैं इसको शुर हम अपडेट कर सकते हैं किसी का चेहरा अपडेट कर सकते हैं अपना चेहरा लगा सकते हैं औरीजनल चेहरा बना सकते हैं गेमें तो यह बहुत ही बढ़िया फीचर से इस गेम के पर बहुत बुरा हुए कि यह स्पोर्स ने 2007 के बाद तो कोई गेम अपनी रिलेज नी गई अधरवाइस यह स्पोर्ट्स की गेम मुझे बहुत पसंद है और क्रिक्ट जीवर सेवन उसमें सबसे पहला नम्बर आता है उसका दोस्तों जो तीसरे नम्बर में गेम आती है उसका नाम है डॉन प्रेड में क्रिक्ट 14 और इसको बिगांट स्टूडियोस ने रिलीस किया थ इससे पहले भी एक गेम रिलीज होई थी जिसका नाम था एशेस क्रिकेट 2013 वो इतनी नहीं चल सकी वो क्योंकि इसमें इतने ज्यादा बग्स थे इतने ज्यादा खराबी थी इसमें कि इसके जो डेवलपर थे जो उसके पबलिशर थे उन्होंने उस गेम को सेल से हटा दिय जादा बुरी थी जरा आप ये एक बार उस गेम की जलक पाईये वो कितनी जादा बुरी थी और क्यों उसके डेवलपर ये पबलिशर को सेल सेल सी यटाना पड़ा है तो सब जैसा कि आप देख सकते हैं ये कितनी जादा बुरी गेम है अगर आपने इससे जादा कोई फणी या बुरी गेम देखी हो तो मुझको आप नीचे कमेंट में जरूर बताना पर जहां तक बात करें हम डान ब्रेडमन क्रिकट 14 की इसमें वो सभी ओप्शन थे जो एक मॉडरन क्रिकट गेम या किसी भी गेम में होने चाहिए थे इसमें जूइस फिचर मुझको अच्छा लगा था उनलाइन क्म्यूनिटी का जहां से हम ऊनलाइन क्म्यूनिटी प्लेयर एड़ कर सकते हैं क्म्यूनिटी हम जैसे लोग थे जो एलाइन प्लेयर एड़ करते लिए वहाँ पे जैसी यह अफार इसका देवर टो ہम entails प्लेयर अपने क्रियेट किये होते थे जो सही नाम के या सही चैरे वाले थे तो वह हम उसको डाउनलोड कर सकते थे तो यह फीचर मुझको बहुत अच्छा लगा था इस गेम में और इसका गेम प्लेय भी बहुत बढ़िया था पर थोड़ा सा मुश्किल था न्यूबाय के लिए जो नए प्लेयर थे उनको खेलने के लिए ओवराल यह बहुत ज्यादा बढ़िया गेम थी और दोस्तों हम बात करते हैं उस क्रिकेट गेम की जो है दूसरे नंबर बेस लिस्ट की जी हां मैं बात करा हूँ डॉन ब्रैडमन क्रिकेट 17 की और यह क्रिकेट गेम भी र बहुत ज्यादा पसंद आया था और वो था डेडिकेटेड कम्यूनिटी बहुत जादा डाउनलोड कर सकते थे और दूसरी जो सबसे ज्यादा बढ़िया चीज मुझे को लगी थी वो थी स्टेडियम एडिटर जो स्टेडियम एडिटर था उसमें नया उससे हम अपने जो बदलती रहती सीरिस के साफ से जैसे एड वगरा वगरा पर जो स्टेडियम एडिटर था पर हम उसके साथ ये सब कुछ बदल सकते थे कर सकते थे और अगर हम गेंप्ले की भी बात करें तो ये डीवी सी 14 से थोड़ा सा आसान था सीचने के लिए पर और ये क्रिक्ट ग लिस्टिक ग्राफिक्स वाली क्रिकट गेम है मैंने बहुत सारे ग्रीविस पड़े थे जिन में लिखा था कि इसमें कमेंटरी बुरी है पर मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा इस इस गेम के ग्राफिक्स तो आप देखी सकते हैं पीछे वीडियो में और इसका गेम प्ले भी जाधा यूजर प्रेंडली है कोई भी इसको जल्दी से खेलना सीख सकता है और एशेस क्रिकेट नंबर वन स्पोर्ट डिजर्व करती है इस लिच्ट में दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत जाधा पसंद आई होगी और ऐसी और वीडियो देखने क लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें